भूगोल में प्रश्नोत्तर कार्यक्रम हमारे द्वारा शुरू किया जा रहा है, जिसमें हम लोग सबसे पहले भौगोलिक चिंतन शुरू कर रहे हैं। जितने भी फिजिकल और ह्यूमन ज्योग्राफी के जितने भी यूनिट्स हैं, सबके यूनिट वाइज क्वेश्चंस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। ये हमारे द्वारा अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन किया गया है, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आए हुए हैं और कुछ ऐसे भी प्रश्न हैं जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आ सकते हैं। या कई बार ऐसा होता है कि जो प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न आए हुए हैं, उनके विकल्पों फिर फिर नए, उनके विकल्पों पर नए नए प्रश्न सृजित होते रहते हैं। उन सबको हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग भौगोलिक चिंतन का जो प्रश्न है, देखिए ये असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रवक्त PGT, post graduate teacher, TGT, trained graduate teacher, NET JRF और यूपी, एमपी, राजस्थान, बिहार, हरियाणा जो भी हिंदी भाषी राज्य हैं, वहाँ के जो भी GIC, government inter college, government degree college के जो भी भूगोल विषय से संबंधित परीक्षाएँ होती हैं, उन सब के प्रश्न, उन सब एग्ज़ाम्स के लिए, परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है ये प्रश्नोत्तर कार्यक्रम। इसमें प्रतिदिन हम कम से कम दस क्वेश्चंस, ग्यारह क्वेश्चंस आप लोगों को भेजते रहेंगे। पहला प्रश्न है, भूगोल को इस संबंधों एवं अंतर संबंधों का विज्ञान के रूप में किसने परिभाषित किया है? तो इसका सही उत्तर है डब्ल्यू बुंगी। डब्ल्यू इसमें विकल्प दिया गया है, A W Bunge, B R Morrill, C W L Garrison और डी है बी जे एल बेरी। तो इसका सही उत्तर है डब्ल्यू बुंगी। दूसरा प्रश्न है, किसे मिलता है, क्या, कहाँ और कैसे यह आधारभूत बिंदु है? मानवतावादी भूगोल का, कल्याणकारी भूगोल का, प्रादेशिक भूगोल का, क्रमबद्ध भूगोल का। तो इसमें देखिए, यह जो किसे मिलता है, क्या, कहाँ और कैसे, यह कल्याणकारी भूगोल का एक अति महत्वपूर्ण, ये कल्याणकारी भूगोल का आधारभूत बिंदु है। कल्याणकारी भूगोल जो पूरे वैश्विक वैश्विक कल्याण की बात करता है, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की बात करता है कल्याणकारी भूगोल। यह केवल मानव जाति के कल्याण की ही बात नहीं करता, बल्कि संपूर्ण परिवेश के कल्याण की बात करता है, पर्यावरण के कल्याण की बात करता है, मानव के कल्याण की बात करता है और न केवल बायोस्फीयर की के ही कल्याण की बात करता है, बल्कि यह संपूर्ण एनवायरनमेंट के कल्याण की बात करता है, जिसमें बायोटिक और अबायोटिक दोनों प्रकार के कंपोनेंट्स हैं, दोनों के कल्याण की बात करता है कल्याणकारी भूगोल। इसके बाद हम लोग प्रत्यक्षवाद, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रत्यक्षवाद की मुख्य अवधारणा है।
क्वेश्चन नंबर थ्री है कि प्रत्यक्षवाद की मुख्य अवधारणा क्या है? तो मुख्य अवधारणा है ये, इसमें ए विकल्प है अनुभववाद, बी विकल्प है नियमों एवं सिद्धांतों का निर्माण, सी है ए और बी दोनों, डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो प्रत्यक्षवाद की जो मुख्य अवधारणा है, प्रत्यक्षवाद को अनुभववाद भी कहते हैं क्योंकि यह अनुभव पर, प्रत्यक्ष दर्शन पर निर्भर करती है, तथ्यों पर निर्भर करती है यह विचारधारा प्रत्यक्षवाद। प्रत्यक्षवाद में तथ्य होता है, प्रत्यक्ष दर्शन होता है, नियम और सिद्धांतों पर आधारित अवधारणाएं होती हैं, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर होगा सी, अर्थात ए और बी दोनों, अनुभववाद तथा नियमों और सिद्धांतों का निर्माण, यह दोनों प्रत्यक्षवाद की मुख्य अवधारणा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन भूगोल में द्वैतवाद का द्योतक नहीं है? भूगोल में द्वैतवाद की अवधारणा विकसित हुई है, वारेनियस के काल से ही आगे बढ़ती चली आई। भूगोल में द्वैतवाद जैसे क्रमबद्ध भूगोल एवं प्रादेशिक भूगोल में विभाजित किया है। ये दो हो गए कि भूगोल एक नहीं बल्कि दो है, क्रमबद्ध भूगोल और प्रादेशिक भूगोल। यह अवधारणा है भूगोल में। भौतिक भूगोल, मानव भूगोल भी भूगोल में एक अवधारणा है। ऐतिहासिक भूगोल और वर्तमान समय का भूगोल, यह भी भूगोल का एक द्वैतवाद है। मुख्य रूप से यही भूगोल को तीन द्वैतवाद के तीन प्रमुख अवधारणाएं हैं। अब इसमें मानव एवं आर्थिक भूगोल, इसको कुछ जगहों पर क्या किया गया है कि मानव भूगोल में मानव की प्रजाति या मानव की उत्पत्ति आदि दिया गया है, जो एंथ्रोपोलॉजी और भूगोल दोनों से रिलेटेड है। और आर्थिक भूगोल को अर्थव्यवस्था से जोड़ने वाला आ, मानते हुए अलग बताया गया है कुछ विद्वानों द्वारा। जैसे आप ही आप किताबें जो पढ़ते हैं, एस डी मौर्य या माजिद हुसैन का मानव भूगोल पढ़ते हैं, आर्थिक भूगोल आप जगदीश सिंह का पढ़ते हैं, आर्थिक भूगोल के तत्व, तो इस आधार पर इसको अलग माना जाता है। और जो चिर सम्मत काल और क्रांतिकारी भूगोल है, चिर सम्मत काल को आप ऐतिहासिक काल भी कह सकते हैं, लेकिन आधुनिक काल में केवल क्रांतिकारी भूगोल ही नहीं है बल्कि और बहुत से भूगोल के भूगोल के और बहुत से प्रतिमान हैं। और इसलिए क्या है कि हम लोग इसको मान सकते हैं कि जो चिरसम्मत काल और क्रांतिकारी भूगोल है यह द्वैतवाद का द्योतक नहीं है। और शेष क्रमबद्ध भूगोल एवं प्रादेशिक भूगोल, भौतिक भूगोल एवं मानव भूगोल, मानव एवं आर्थिक भूगोल, इनको द्वैतवाद का द्योतक माना जाता है। नेक्स्ट है, विश्व को प्राकृतिक प्रदेशों में विभक्त करने का सर्वप्रथम प्रयास किया, अर्थात किसने सर्वप्रथम विश्व को प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया? पहला विकल्प है हेटनर, दूसरा विकल्प है ए जे हर्बर्टसन, तीसरा विकल्प है सी है वाइडल डीला ब्लास और डी है कार्ल शावर। तो इसका सही आंसर है हर्बर्टसन। हर्बर्टसन ने सर्वप्रथम विश्व को 15 प्राकृतिक प्रदेशों में, 15 प्राकृतिक प्रदेशों में हर्बर्टसन ने सर्वप्रथम विश्व को विभाजित किया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने विज्ञानों के वर्गीकरण में भूगोल के स्थान का निर्धारण किया है? तो यह कार्य किसका है? विज्ञानों के वर्गीकरण में भूगोल के स्थान को निर्धारित करने का कार्य इमैनुअल कांट को जाता है। इमैनुअल कांट पर और भी प्रति, प्रतियोगी परीक्षाओं में इमैनुअल कांट पर और भी प्रश्न पूछे गए हैं। जैसे इमैनुअल कांट पर प्रश्न आया है कि फिलासफिकल आर्म चेयर ज्योग्राफर किसे कहते हैं, दार्शनिक आरामदायक कुर्सी वाला भूगोलवेत्ता, तो इमैनुअल कांट। और दूसरा है कि आरामदायक कुर्सी वाला भूगोलवेत्ता, तो कार्ल रिटर। कांट के पहले philosophical geographical philosophical arm chair geographer और कार्ल रिटर के लिए केवल आर्म चेयर ज्योग्राफर शब्द का प्रयोग होता है। हम्बोल्ट आधुनिक भूगोल के जनक कहलाते हैं, वनस्पति भूगोल के जनक कहलाते हैं, मेटेरियोलॉजी के जनक कहलाते हैं हम्बोल्ट, और जर्मन के प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता हैं। वारेनियस, द्वैतवाद की अवधारणा वारेनियस ने ही दिया था। भूगोल को सर्वप्रथम क्रमबद्ध भूगोल और प्रादेशिक भूगोल में विभाजित करने का श्रेय वारेनियस को ही जाता है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। वैज्ञानिक नियतिवाद के दर्शन को आगे बढ़ाया था। वैज्ञानिक नियतिवाद के दर्शन को किसने आगे बढ़ाया था? विकल्प ए है ई शैम्पोल, विकल्प बी है ई हंटिंगटन, विकल्प सी है जी टेलर, ग्रिफिथ टेलर और विकल्प डी है ओ एच के स्पेट। तो आप जानते हैं कि जो वैज्ञानिक नियतिवाद है वह क्या है? साइंटिफिक डिटर्मिनिज्म या स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म भी इसे कहते हैं। इसे नियो डिटर्मिनिज्म, नवनिश्चयवाद भी कहते हैं। इसके प्रतिपादक हैं ग्रिफिथ टेलर, ऑस्ट्रेलिया के भूगोलवेत्ता ग्रिफिथ टेलर वैज्ञानिक नियतिवाद के प्रतिपादक हैं। इसी दर्शन को इन्होंने आगे बढ़ाया। वैज्ञानिक नियतिवाद क्या है? नव निश्चयवाद और संभववाद के मध्य का मार्ग, निश्चयवाद और संभववाद के मध्य का मार्ग वैज्ञानिक नियतिवाद या स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म या न्यू डिटर्मिनिज्म कहलाता है, जिसके प्रतिपादक हैं ऑस्ट्रेलिया के भूगोलवेत्ता Griffith Taylor. Next question number eight है, निम्नलिखित में से कौन भूगोल के जनक के रूप में जाना जाता है? पहला विकल्प है सी टॉलमी, दूसरा विकल्प बी है इरेटोस्थनीज, विकल्प सी है हेरोडोटस, विकल्प डी है हिकैटियस। तो आप जानते हैं कि टॉलमी रोमन भूगोलवेत्ता हैं, इरेटोस्थनीज यूनानी भूगोलवेत्ता हैं, हेरोडोटस और हिकैटियस भी यूनानी भूगोलवेत्ता हैं। यहाँ पर इरेटोस्थनीज को साइंटिफिक ज्योग्राफी का जनक माना जाता है। वैज्ञानिक भूगोल का जनक अगर पूछा जाता है तो इरेटोस्थनीज को कहेंगे। भूगणित का जनक अगर पूछा जाता है जियोडेसी का, फादर ऑफ जियोडेसी, भूगणित का भू जनक, गणितीय भूगोल नहीं, गणितीय भूगोल का जनक अनेक्सिमेंडर को माना जाता है, या आप गणितीय भूगोल मैथमेटिकल ज्योग्राफी का जनक एक साथ एक साथ अनेक्सिमेंडर और इरेटोस्थनीज को कह सकते हैं, लेकिन जियोडेसी भूगणित का जनक इरेटोस्थनीज को कहते हैं और वैज्ञानिक भूगोल का जनक इरेटोस्थनीज को कहते हैं। और ज्योग्राफिया शब्द सबसे पहले किसने दिया तो इरेटोस्थनीज को कह सकते हैं। और इतिहास का जनक हेरोडोटस को कहा जाता है, इन पर भूगोल में प्रश्न आता है। अब नेक्स्ट विकल्प है हिकैटियस, तो भूगोल का जनक हिकैटियस को ही माना जाता है। कुछ कुछ सॉल्यूशंस ने भूगोल का जनक इरेटोस्थनीज लिख दिया है, वो गलत है। भूगोल का जनक हिकैटियस को माना जाता है। हिकैटियस ने सर्वप्रथम जेस पीरियड्स नामक एक पुस्तक लिखी है। हिकैटियस की जो पुस्तक है उसका नाम है जेस पीरियड्स, और जेस पीरियड्स में इन्होंने विश्व को एशिया, अफ्रीका और यूरोप तीन पार्ट्स में विभाजित, दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। एक पार्ट में यूरोप का वर्णन है और एक में एशिया और अफ्रीका का वर्णन है। इनकी जो पुस्तक जेस पीरियड्स है हिकैटियस की, उसके दो भाग हैं। एक भाग में यूरोप का वर्णन है और दूसरे भाग में एशिया और अफ्रीका का वर्णन है। और उसमें तत्कालीन जितना भी बसा हुआ बसा हुआ विश्व था, वो जितना भी विश्व था जिस पर मानव का निवास था और जो विश्व का बौद्धिक वर्ग, बौद्धिक समाज था, जो जितना भी भूभाग से परिचित था, उसका इन्होंने वर्णन किया है, वर्णनात्मक अध्ययन प्रस्तुत किया है जेस पीरियड्स में। और इसी कारण इन्होंने एक क्षेत्रवर्णी विज्ञान की तरह भूगोल एक विषय के रूप में इन्होंने जेस पीरियड्स का वर्णन किया, जेस पीरियड्स लिखा है। और इसी कारण हिकैटियस के, के नाम पर कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं आता है। भूगोल के जनक के रूप में हिकैटियस को स्वीकार किया जाता है। आप कंफ्यूज ना होइए कि इरेटोस्थनीज होंगे कि हिकैटियस होंगे, भूगोल का जनक हिकैटियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियोपैसिफिक्स शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? विकल्प ए है हार्टशोर्न, विकल्प बी है ग्रिफिथ टेलर, विकल्प सी है मैकिंडर, विकल्प डी है हंटिंगटन। क्वेश्चन क्या है, जियोपैसिफिक्स शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? इसका सही उत्तर है ग्रिफिथ टेलर। जो ऑस्ट्रेलियाई भूगोलवेत्ता ग्रिफिथ टेलर हैं, इनकी एक पुस्तक है एन इंट्रोडक्शन टू जियोपैसिफिक्स। इस पुस्तक में इन्होंने इन्होंने ग्रिफिथ टेलर एक ऐसे भूगोलवेत्ता हैं जिन्होंने दोनों विश्व युद्ध देखा और दोनों विश्व युद्ध से ये काफ़ी व्यथित थे, चिंतित थे और इनको लगा कि नहीं, विश्व में शांति की कामना होनी चाहिए। तो जियो पैसिफिक्स में इन्होंने पूरे विश्व में शांति कैसे आई इसके बारे में इन्होंने बात किया है। इन्हीं का एक एक अवधारणा है कि इन्होंने जो मानव की विभिन्न प्रजातियों की उत्पत्ति बताया है ग्रिफिथ टेलर ने, वो कहाँ से बताया है? वह बताया है पामीर की गांठ से। इन्होंने बताया कि पामीर की गांठ पर ही मानव की एक प्रजाति डेवलप होती थी और ग्लेशियल पीरियड आने पर उसका उसका विस्थापन होता था। फिर पीरियड ग्लेशियल पीरियड में जो बचे हुए लोग रहते थे वहाँ से और मानव की उत्पत्ति होती थी। दूसरे ग्लेशियल पीरियड में उसका फिर विस्थापन होता था। तो इस प्रकार इन्होंने बताया कि मानव की चाहे जो भी प्रजातियां हैं वो क्लाइमेटिक इफेक्ट के कारण उनके कद काठी रंग रूप आदि में परिवर्तन हुआ, लेकिन फिर भी सब एक ही एक ही हैं। मानव की जो होमोसेपियंस मानव है वो एक है और इसलिए इन्होंने वसुधैव कुटुंबकम की भावना इस अपने Geo Pacifics an introduction to Geo Pacifics पुस्तक में ग्रिफिथ टेलर ने वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा को आगे बढ़ाया है। इस यह पुस्तक जो हमारे भारतीय जनमानस का एक विचारधारा है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, इस तरह की अवधारणा एन इंट्रोडक्शन टू जियोपॉलिटिक्स में ग्रिफिथ टेलर ने लिखा है। और इस प्रकार प्रश्न का उत्तर कि जियो पैसिफिक्स शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया का सही उत्तर क्या है? Griffith Taylor. नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामूहिक कृषि की अवधारणा का प्रादुर्भाव कहाँ हुआ? अवधारणा का प्रादुर्भाव हुआ, विकल्प ए है बहुत बोल्शेविक क्रांति के बाद, विकल्प बी है प्रथम विश्व युद्ध के बाद, विकल्प सी है सांस्कृतिक क्रांति के पश्चात, विकल्प डी है द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात। बोल्शेविक क्रांति, रूस में ये क्रांति हुई है और बोल्शेविक का शाब्दिक अर्थ है कम्युनिस्ट। यहाँ पर क्या हुआ, पहले जो पूंजीपति वर्ग था, कुलीन वर्ग था और जो व्यापारी वर्ग था उसके द्वारा जो समाज का निम्न वर्गीय श्रमिक वर्ग, मजदूर वर्ग था, उसका बड़े पैमाने पर शोषण होता था। उसके विरुद्ध यहाँ पर जो बुजुर्गा बुजुर्गा वर्ग था उसके द्वारा ये क्रांति लाई गई। और इस क्रांति के पश्चात वहाँ इसके पहले क्या होता था, पूर्व सोवियत संघ में, पूर्व सोवियत संघ में किसानों का बड़े पैमाने पर शोषण होता था, जो भूमि अधिकांश वहाँ की जनसंख्या कृषि मजदूरों का कार्य करती थी, कृषि श्रमिक हुआ करती थी अधिकांश जनसंख्या, और सामूहिक खेती का प्रचलन वहाँ पर हुआ करता था। इस खेती से क्या होता था कि आ, जो वो कृषि कार्य करते थे, जो खाद्यान्न का उत्पादन होता था उसे उसे सस्ते दामों पर सरकार खरीदती थी और उस सस्ते दामों पर किसानों द्वारा खरीदी गई अनाज खाद्यान्न को, कृषि उत्पाद को महंगे दामों पर बाज़ार में बेचा जाता था और यह जो अतिरिक्त लाभ इसमें होता था वो सरकार की आय का प्रमुख स्रोत होता था। और यहाँ पर देखिए प्रश्न पूछा गया है सामूहिक कृषि, सामूहिक कृषि को पूर्व सोवियत संघ में कोलखोज कहा जाता था। जब निजी भूमि पर सामूहिक कृषि की जाती थी पूर्व सोवियत संघ में तो उसे कोलखोज कहा जाता था।
और जब स्टेट लैंड पर, सरकारी भूमि पर सामूहिक कृषि की जाती थी तो उसे सोवखोज कहा जाता था। तो यह जो अवधारणा थी ये लंबे समय तक वहाँ चलती रही। और जो बोल्शेविक क्रांति थी इसके बाद भी ये जारी रही, इसके बाद ही ये विशेष रूप से शुरू हुई और इसका समापन हुई है उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में, 1991 में जब सोवियत संघ का विघटन हुआ है उसी के साथ सामूहिक कृषि की अवधारणा पूर्व सोवियत संघ से समाप्त हो गई। तब वो पूर्व सोवियत संघ रहा नहीं, रूस बन गया, रूस हो गया, मतलब पूर्व सोवियत संघ USSR, Union of Soviet Socialist Republic का जब विघटन हुआ उन्नीस सौ इक्यानवे में तो पंद्रह राष्ट्र बने। तीन जो राष्ट्र बने उनमें से तीन राष्ट्र हो जाते हैं बाल्टिक कंट्रीज़, और फिर जो ट्वेल्व स्टेट्स हैं उनको सी I S कहते हैं, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स। तो उसमें रूस भी एक तरह से सी I S का एक देश है। तो रूस में ये सामूहिक कृषि नहीं है, पूर्व सोवियत संघ में ये सामूहिक कृषि की जाती थी। फिर इसके बाद हम लोग क्वेश्चन कर चीन में सांस्कृतिक क्रांति सिक्सटीन मई 1966 को चीन में स्टार्ट हुई है और ये 10 वर्षों तक 1976 तक चली है, 10 वर्षों तक चली है सांस्कृतिक क्रांति। और माओ से माओ से तुंग के नेतृत्व में, और जिसका उद्देश्य था यहाँ की जो पुरानी विचारधारा थी उसको समाप्त करना और नई क्रांतिकारी विचारधारा को लाया गया यहाँ पर। और जो समाज का निम्न वर्ग था, कम्युनिस्टवादी विचारधारा के लोग थे, इस सांस्कृतिक क्रांति के पश्चात उनको महत्व दिया गया। पूंजीपति सामाजिक व्यवस्था थी वह सांस्कृतिक क्रांति के पश्चात वह समाप्त होकर के नई सामाजिक व्यवस्था की स्थापना हो गई। वहाँ पर पुरानी सामाजिक व्यवस्था के स्थान पर नई सामाजिक व्यवस्था स्थापित हुई है चीन में सांस्कृतिक क्रांति के पश्चात 1966 से 1976 के मध्य चीन में सांस्कृतिक क्रांति चली है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन 11 है, भूगोल के अध्ययन में प्रतिमानों के उपयोग का विचार सर्वप्रथम किसने दिया? तो भूगोल के अध्ययन में प्रतिमानों के पैराडाइम्स के उपयोग का विचार सर्वप्रथम दिया है एस टी कोहन ने। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, बहुत से प्रतियोगी परीक्षाओं में आता है, बहुत से प्रतियोगी परीक्षाओं में ये आता है। और इसके जितने भी इस क्वेश्चन के विकल्प हैं, पहला विकल्प है कोहन, दूसरा विकल्प पी हैगेट, तीसरा विकल्प आर सोरले या चोरले, और चौथा विकल्प है जे एल बेरी। इन चारों विकल्प पर बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न बनते हैं। आगे के क्वेश्चंस के डिस्कशन में हम इनका भी जिक्र करेंगे। ओके, धन्यवाद।